हेलो दोस्तों, नमस्कार। EDU SESSION में आपका स्वागत है। आज का अपना टॉपिक है पौधों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। तो वीडियो को शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देखते हैं पादप जगत से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। ये वीडियो आपके TET, CTET, SUPER TET तथा अदर ऐसे एग्जाम जिसमें साइंस पूछी जाती है तो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें हमने पादप जगत से संबंधित ऐसे महत्वपूर्ण तथ्यों को सम्मिलित किया है जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो देखते हैं पादप जगत के जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं, कौन-कौन से ऐसे तथ्य हैं तो उनको देखते हैं। इसके अंतर्गत सभी बहुकोशीय प्रकाश संश्लेषीय उत्पादक एवं स्वपोषी जीवों को शामिल किया गया है। जो पादप जगत है तो पादप जगत के अंतर्गत सभी बहुकोशिकीय प्रकाश संश्लेषी उत्पादक एवं स्वपोषी जीवों को शामिल किया गया। जो उत्पादक होते हैं वो सभी उत्पादक जो होते हैं वो स्वजीवी होते हैं। ये स्वजीवी होते हैं जो कि अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। जो प्रोड्यूसर होते हैं, प्लांट प्रोड्यूसर होते हैं, वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं, अतः इन्हें उत्पादक कहते हैं। जो ग्रीन प्लांट होते हैं वो जब फोटोसिंथेसिस की क्रिया करते हैं तो उसमें अपने भोजन का निर्माण जो होता है वो स्वयं करते हैं, इसीलिए इन्हें उत्पादक कहते हैं। आगे देखते हैं घटपर्णी या नेपेंथिस। ये घटपर्णी जो पौधा होता है उसमें ये नेपेंथिस पौधा होता है का पौधा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन बनाने में सक्षम होता है। जो घटपर्णी पौधा होता है, नेपेंथिस होता है, तो ये भी अपना भोजन जो होता है स्वयं बनाने में सक्षम होता है। लेकिन ये होता क्या है, ये कीटभक्षी पौधे होते हैं। जो घटपर्णी पौधे होते हैं वो कीटभक्षी पौधे होते हैं। यह प्रायः ऐसी मृदा में उगते हैं जहाँ नाइट्रोजन की कमी होती है। तो जो कीटभक्षी पौधे होते हैं वो नेपेंथिस और ये घटपर्णी पौधे भी बोले जाते हैं। तो होता क्या है, ये कीटों का भक्षण इसलिए करते हैं क्योंकि उनसे इनको नाइट्रोजन प्राप्त होती है और नाइट्रोजन को प्राप्त करने के लिए ही ये कीटों का भक्षण करते हैं और इन्हें कीटभक्षी पौधे भी कहते हैं। तो आगे देखते हैं, नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ये कीटों को अपना आहार बनाते हैं। जो ये पौधे हैं तो ये सिर्फ नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए अपना इनको आहार बनाते हैं। आगे देख, उपभोक्ता कंज्यूमर्स परोपजीवी होते हैं, अर्थात दूसरे जीवों से अपना भोज्य पदार्थ ग्रहण करते हैं। तृणभक्षी या शाकाहारी हर्बीवोर्स जंतु प्राथमिक उपभोक्ता यानी कि प्राइमरी कंज्यूमर्स होते हैं। जो हर्बीवोर्स होते हैं वो प्राइमरी कंज्यूमर्स होते हैं क्योंकि यह सिर्फ वेजिटेबल्स जो होती हैं ये वेजिटेरियन होते हैं, जो वनस्पति होती है उनको खाते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता को भोज्य पदार्थ के रूप में ग्रहण करने वाले जंतु सेकेंडरी कंज्यूमर्स होते हैं और उसके बाद जो प्राइमरी कंज्यूमर्स को खाते हैं तो वो हो जाते हैं प्राइमरी कंज्यूमर्स को भोज्य पदार्थ के रूप में जो ग्रहण करते हैं वो हो जाते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर्स। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है विबंधक या अपघटक। जो डिकम्पोजर्स होते हैं वो मृतोपजीवी होते हैं, जो कि अपना भोज्य पदार्थ मृत जीवों से ग्रहण करते हैं। तो आगे देखते हैं, मरुस्थलीय या मरुद्भिद पौधों के अंतर्गत कैक्टस, मदार यानी कि कैलोट्रोपिस, ब्रायोफिलम, घीकवार इत्यादि पौधे आते हैं। जो मरुस्थलीय होते हैं, मरुद्भिद पौधे होते हैं, उनके अंदर कैक्टस, मदार, ब्रायोफिलम, घीकवार इत्यादि पौधे आते हैं, जो कि शुष्क वातावरण के प्रति अनुकूलित होते हैं। जो ये पौधे जो होते हैं वो शुष्क वातावरण के प्रति अनुकूलित होते हैं। तो हम आपको बता दें कि इसमें हमने जो भी तथ्य लिए हैं ये पौधों से संबंधित, प्लांट से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य हैं और जिसमें बहुत सारे अगर बनाए जाएं तो बहुत सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, लगभग हंड्रेड के लगभग क्वेश्चन बन जाएंगे और जो अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ऐसे महत्वपूर्ण हमने पॉइंट को इसमें सम्मिलित किया गया है। तो आगे देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। मरुद्भिद पौधों की जड़ें प्रायः लंबी होती हैं। जो जीरोफाइट प्लांट होते हैं, मरुद्भिद पौधे होते हैं, वो जीरोफाइट प्लांट बोले जाते हैं और इनकी जो रूट होती है वो काफ़ी लंबी होती है, क्योंकि जो मरुद्भिद पौधे होते हैं वो ऐसे स्थानों पर उगते हैं जहाँ पानी की कमी होती है और पानी की कमी की पूर्ति करने के लिए इनकी जो रूट होती हैं वो इतनी डेवलप हो जाती हैं कि बहुत नीचे से ये वाटर को खींच लेते हैं। जबकि तने छोटे, रूपांतरित एवं कभी-कभी भूमिगत होते हैं। लेकिन इनके जो तना होता है वो छोटा होता है और इसमें जो तना की जो पत्तियां होती हैं वो भी जो कांटे होते हैं कांटों के रूप में परिवर्तित होती हैं। आगे देखते हैं, इनकी तो बाह्य त्वचा मोटी उपचर्म क्यूटिकल की परत से ढकी रहती है। जो मरुद्भिद पौधे होते हैं उनकी बाह्य त्वचा जो होती है वो मोटी और क्यूटिकल्स की परत से ढकी रहती है तथा पत्तियां कांटों में परिवर्तित हो जाती हैं। और ये पत्तियां जो कांटों में परिवर्तित इसलिए हो जाती हैं ताकि स्टोमेटा कम से कम हो और पानी की जो हानि ना हो, बॉडी से पानी की हानि ना हो, इसलिए इनकी जो पत्तियां होती हैं वो कांटों के रूप में जो होती हैं परिवर्तित हो जाती हैं। इनके कुछ भाग जल संचय हेतु अधिक मांसल फ्लैसी हो जाते हैं। जो बॉडी होती है उसमें जल संचय करने के लिए कुछ जो पौधे के भाग होते हैं वो फ्लैसी हो जाते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, हाइड्रोफाइट या जलोदभिद पौधे बहुत अधिक जल वाले स्थान पर पाए जाते हैं। जो हाइड्रोफाइट होते हैं वो बहुत अधिक जल वाले स्थान पर पाए जाते हैं। इनमें बड़े से बड़े अंतराकोशीय स्थान होते हैं जो वायु से भरे होते हैं तथा पौधों के तैरने में सहायक होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, हेलोफाइट उन पौधों को कहते हैं जो उच्च लवण युक्त जल में उत्पन्न होते हैं। जो हेलोफाइट होते हैं वो ऐसे पौधों को हेलोफाइट बोला जाता है जो उच्च लवण युक्त जल में उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, अधिपादप वे पौधे होते हैं जो दूसरे जीवित पौधों पर यांत्रिक अवलंब के लिए लगे रहते हैं, न कि पोषण हेतु। तो जो एपिफाइट पौधे होते हैं वो दूसरे जीवित पौधे पर यांत्रिक अवलंब के लिए लगे रहते हैं, यानी कि उनसे अपने रहने का सहारा प्रदान प्राप्त करते हैं, न कि पोषण। उनसे पोषण प्राप्त नहीं करते हैं, बल्कि उनके ऊपर अपना जीने का सहारा जो होता है उसे प्राप्त करते हैं। उदाहरण इसका है ऑर्किड, ऑर्किड इत्यादि ये इसका उदाहरण है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधों का सबसे महत्वपूर्ण भाग जो होता है वो पुष्प होता है। तो ये पुष्प जो होता है वो जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण जो होता है भाग होता है। यह पौधे के प्रजनन में सहायक होता है। जो पौधा होता है उसका पुष्प होता है तो वह प्रजनन की क्रिया में सहायक होता है। आगे देखते हैं, अदरक प्रकंद का, आलू स्तंभ कंद का, लहसुन शल्क कंद का तथा सूरन या जिमीकंद घन कंद का उदाहरण है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो जैसे अदरक है तो अदरक एक प्रकंद होता है, आलू एक स्तंभ कंद होता है यानी कि तना होता है, लहसुन जो होता है वो शल्क कंद तथा जो सूरन या जिमीकंद होता है वो घन कंद का उदाहरण है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। अक्सर एग्जाम्स में पूछ दिया जाता है कि जो अदरक होता है वो क्या होता है, आपको ऑप्शन के तौर पे दे देगा, तना है, प्रकंद है या घनकंद है या शल्ककंद है, क्या है। तो आपको ये पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना है। आगे देखते हैं, शकरकंद कौन बोल बुलेशी कुल का पौधा है। इसका खाने योग्य भाग रूपांतरित जड़ है। आगे नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, गन्ना, आलू एवं अदरक जो होता है वो तने का रूपांतरण होते हैं। जो गन्ना, आलू एवं अदरक हैं ये तने का रूपांतरण होते हैं, अर्थात इनका संग्रह अंग तना है। जो इनका संग्रह अंग होता है वो तना होता है। शलजम, गाजर एवं शकरकंद जड़ों के रूपांतरण हैं। जो शलजम है, गाजर है, शकरकंद है, ये जड़ों के जो रूपांतरण है, अर्थात इनका संग्रहण जो होता है वो जड़ में है।
आगे देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है मटर लेग्यूमिनेसी कुल का द्विबीजपत्रीय यानी कि डाइकोटाइलेडोनस शाकीय हर्बेरियस तथा एक वर्षीय पौधा होता है। इनमें सहारे के लिए प्रतान यानी कि टेंड्रिल्स पाए जाते हैं। जो मटर की पत्तियां होती हैं उनके सारे सारे इस प्रकार के जो होते हैं स्ट्रक्चर निकले होते हैं, जो उनको जो पौधा ग्रो करता है तो उसका सहारा प्रदान करते हैं, उसके लिए ये टेंड्रिल्स पाए जाते हैं। अगले पॉइंट देखते हैं, जो गन्ना है वो ग्रामिनी या पोएसी कुल के अंतर्गत आता है, जिसका तना काट स्टेम कटिंग आमतौर से कायिक प्रवर्धन के लिए प्रयुक्त होता है। जो गन्ना होता है वो पोएसी की फैमिली के अंतर्गत आता है और इसका जो तना काट होता है यानी कि स्टेम कटिंग आमतौर पर प्रजनन के लिए, जैसे ये कोई गन्ना है तो ये गन्ने में जो इसके इस प्रकार से खंड होते हैं तो ये इतना खंड काट के तो इसको मिट्टी में दबा दिया जाता है, जिससे कायिक प्रवर्धन यानी कि कायिक जिसे प्रजनन भी बोल सकते हैं, तो ये यहाँ से ग्रो कर जाएगा, यहाँ से, तो एक गन्ने से कई सारे पौधे जो होते हैं वो डेवलप हो जाते हैं। इसका तना ठोस एवं संधिबद्ध होता है, जिसमें नोड और पर्वसंधियाँ यानी कि इंटरनोड पाई जाती हैं। तो ये थे प्लांट से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो इसमें हमने काफ़ी क्वेश्चंस को कवर किया है। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक अवश्य करें और अपने सभी दोस्तों तक शेयर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।